नमस्कार, आज हम बात करेंगे kleem beej mantr साधना और उससे जुड़ी हुई ध्यान विधि के बारे में। क्लीम एक चमत्कारिक मंत्र है और यह क, ल, ई और अनुस्वार म इन चार भागों से जुड़कर बना है। इस मंत्र के देवता कामदेव, भगवान श्री कृष्ण और मां काली को माना गया है। इस मंत्र को काम बीज भी कहते हैं, अर्थात इस मंत्र को काम रूप माना जाता है और इस मंत्र में राधा कृष्ण जी के प्रेम की शक्ति का वास रहता है। इसलिए इस मंत्र की साधना से व्यक्ति में सम्मोहन और वशीकरण की शक्ति आ जाती है और उसका व्यक्तित्व अति आकर्षक हो जाता है। इसलिए इस मंत्र की सिद्धि से व्यक्ति अपने टूटे हुए प्रेम को दोबारा जोड़ सकता है, किसी विपरीत लिंगी को अपने ओर और अपने प्रेम की ओर आकर्षित कर सकता है और किसी भी व्यक्ति के साथ इस प्रकार प्रेम से जुड़ सकता है। क्योंकि यह मंत्र मुख्यतः प्रेम के देवता कामदेव और भगवान श्री कृष्ण से जुड़ा है, इसलिए निजी संबंधों, खासकर प्रेम संबंधों को मजबूत करने के लिए इस मंत्र का खूब उपयोग किया जाता है। किंतु इसके साथ साथ इस मंत्र का उपयोग धन प्राप्ति के लिए, बीमारियों से मुक्ति के लिए अथवा अपनी किसी भी प्रकार की इच्छा या मनोकामना पूर्ति के लिए भी किया जाता है। kleem beej mantr का उपयोग अकेले भी किया जाता है, यानी कि आपको इसके साथ और कोई शब्द नहीं जोड़ना है और मात्र क्लीम शब्द का ही उच्चारण करना है। लेकिन इसका प्रयोग दूसरे शब्द जोड़कर भी किया जाता है, जैसे भगवान श्री कृष्ण का नाम जोड़कर, अर्थात ओम क्लीम कृष्णाय नमः आदि। अब हम बात करते हैं kleem beej mantr की साधना की, यानी क्लीम जाप मंत्र ध्यान विधि की। इस ध्यान विधि में आपको केवल kleem beej mantr का ही उच्चारण करना है और उच्चारण मन ही मन यानी कि मानसिक रूप से करना है, उसे बोलना नहीं है आपको। और इस साधना को माला के साथ या बिना माला के भी कर सकते हैं और हर रोज ब्रह्म मुहूर्त में अथवा संध्या काल में अथवा रात्रि काल में भी इसका अभ्यास किया जा सकता है। पहले पहल हर रोज पंद्रह मिनट अथवा एक माला और धीरे धीरे समय बढ़ाते हुए एक घंटे तक या ग्यारह, इक्कीस या इकतीस माला तक भी इसका जाप किया जा सकता है। आप इस साधना को कम से कम चालीस दिन और अधिकतम छह माह से लेकर एक वर्ष तक कर सकते हैं। पूरी साधना के दौरान आपको सात्विक आहार लेना है और धैर्य, लगन, श्रद्धा के साथ निरंतर अभ्यास को जारी रखना है।
इस साधना का प्रमुख उद्देश्य है कि साधक के जीवन में उसको परमात्मा की कृपा और आशीर्वाद प्राप्त हो और उसके जीवन में सुख, शांति और आरोग्य आए। किंतु यदि आप किसी खास मनोकामना अथवा इच्छा पूर्ति के लिए साधना शुरू करना चाहते हैं तो जाप शुरू करने से पहले और जाप खत्म करने के बाद, यानी हर बार जब भी आप ध्यान में बैठें, तभी आप अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए प्रार्थना करें कि जो भी आप इच्छा पूरी करना चाहते हैं, उस इच्छा विशेष की आपको ध्यान शुरू करने से पहले और ध्यान खत्म करने के बाद हर बार, दोनों बार आपको ये प्रार्थना करनी है। अब हम बात करते हैं ध्यान विधि की, कि कैसे आपको इसे करना है। इस ध्यान विधि में आपको त्राटक और मंत्र जाप दोनों का अभ्यास करना है। कैसे? सबसे पहले आप एक बड़ा सफेद कागज या चार्ट ले लें और फिर उस चार्ट के या कागज के बीचों बीच सेंटर में kleem mantr को लिख दें। जैसे कि इस चित्र में दिखाया गया है, इस प्रकार आप उस मंत्र को लिख सकते हैं। फिर इस कागज को अपने सामने दीवार पर लगा दें, जो जहां भी आपका ध्यान कक्ष, पूजा कक्ष है, उस पूजा कक्ष में या ध्यान कक्ष में सामने दीवार पर आप इसको लगा देंगे और फिर दो फुट की दूरी पर आप इस चित्र के सामने बैठ जाएंगे। अब आपने इस बीज मंत्र पर अपनी नजरों को गड़ाना है और बिना पलक झपकाए जितनी देर संभव हो सके उतनी देर तक मंत्र को देखते रहना है और देखने के साथ साथ ही आपने मंत्र का मानसिक जाप भी करना है, यानी सामने दीवार पर kleem mantr को देखते रहेंगे और साथ साथ भीतर मानसिक रूप से kleem mantr का जाप भी करते रहेंगे। और जब आपकी इस प्रकार दोनों चीजें करते करते, यानी कि सामने आप देख भी रहे हैं और पलकों को झपका भी नहीं रहे हैं और भीतर ही भीतर मंत्र का मानसिक जाप भी कर रहे हैं, जब इस प्रकार करते करते 30-40 सेकंड बाद या मिनट बाद जब आपकी आंखें थकने लग जाएं, आंखों से पानी आने लग जाए, क्योंकि आप पलक तो झपका नहीं रहे हैं, त्राटक कर रहे हैं, तो जब आपको लगे कि अब ज्यादा कंफर्टेबल नहीं फील हो रहा है, तो तब आप अपनी आंखें बंद कर लेंगे। और जब आंखें थक जाएं और जब आपकी आंखें बंद कर लें, अब आंखें बंद करने के बाद आप kleem mantr जो आप अपने सामने देख रहे थे, अब इसकी आफ्टर इमेज, इसके प्रतिरूप को अपने भीतर देखेंगे। जब आप लगातार कुछ देर तक उस मंत्र को देखते रहेंगे तो क्या होगा, जैसे ही आप आंखें बंद करेंगे आपको अंदर भी kleem mantr अपने मानसिक पटल पर आपको दिखाई देगा। अब आपने, आप इस प्रतिरूप को भी देखना है और तब तक देख, देखते रहना है जब तक वो प्रतिरूप, जब तक वो आफ्टर इमेज गायब ना हो जाए। और जब तक आप इस इमेज को देखते रहेंगे, देखते देखते आप साथ में मानसिक जाप भी करते रहेंगे। और जब चित्र धुंधला होकर दिखाई देना बंद हो जाए तो फिर से आंखें खोलें और फिर से सामने लगे मंत्र पर नजरें टिका दें और फिर से भीतर जाप जारी रखते हुए सामने लगे मंत्र को त्राटक के भावना से देखते रहें। यानी कि जो मानसिक जाप है वो तो आपको तब भी करना है जब आप सामने देख रहे हैं चित्र पर, और तब भी करना है जब आपकी आंखें बंद हो जाएगी और आप अंदर उसकी आफ्टर इमेज को देख रहे हैं। यानी कि मानसिक जाप तो आपका निरंतर चलता रहेगा, आपने क्लीम शब्द का जाप निरंतर करते रहना है। और इस दौरान आप अपनी खुली आंखों से पहले चित्र को सामने देखेंगे, मंत्र के चित्र को, और फिर जब खुली आंखों से आप थक जाएं तो आंखें बंद करके जो उसका जो प्रतिरूप आपकी आंखों के आगे, बंद आंखों के आगे बनेगा, फिर उसको भी देखते रहेंगे और तब तक देखते रहेंगे जब तक कि वो गायब ना हो जाए, धुंधला ना हो जाए, और उसे देखते देखते भी मानसिक जाप करते रहेंगे। तो इस प्रकार बार बार पहले बाहर मंत्र को देखना है और फिर भीतर देखना है और साथ ही साथ मानसिक जाप करते रहना है। तो ये चीजें साथ साथ लगातार चलती रहेंगी। तो इस प्रक्रिया को जितनी देर भी आपको कंफर्टेबल लगे, पहले पहले दिन आप पांच मिनट करें, एक माला करें, फिर धीरे धीरे समय बढ़ाते बढ़ाते आप इसको पंद्रह मिनट तक कर दें। और अगर आप को सुविधापूर्ण लगे तो आप इसे और ज्यादा भी कर सकते हैं, बीस मिनट तक भी कर सकते हैं, तीस मिनट तक भी कर सकते हैं। और जब कई महीने बीत जाएं तो आप इसे इवन एक घंटे तक भी कर सकते हैं। लेकिन ये बहुत लंबे समय बाद ही करना है। शुरू में तो आपको पांच मिनट से लेके पंद्रह मिनट तक ही पर्याप्त रहेगा। लेकिन कुछ सावधानियां भी रखनी है। अगर आपको आंख का किसी प्रकार का कोई रोग है, कोई तकलीफ है, फिर आप त्राटक ना करें, फिर आपने बिना पलक झपकाए नहीं देखना है, फिर आप पलक झपका भी सकते हैं। ये चीज का आपने ध्यान रखना है। तो इस प्रकार आप इस ध्यान विधि को हर रोज लगातार इसका अभ्यास करेंगे। और इस विधि का अभ्यास करते करते फिर जैसे जैसे आपकी साधना आगे बढ़ती जाएगी, वैसे वैसे आपकी आकर्षण शक्ति, आपकी चुंबकीय शक्ति आपके नेत्रों में भी और आपके व्यक्तित्व में भी बढ़ती चली जाएगी और दूसरे लोगों को आप अपनी ओर आकर्षित करने लग जाएंगे। और जिस भी इच्छा या मनोकामना पूर्ति के लिए आप इस साधना को कर रहे हैं, आपकी वह इच्छा या मनोकामना पूरी होनी शुरू हो जाएगी। तो ये मैंने आपको इस पूरी विधि के बारे में डिटेल से पूरी इसकी जानकारी दी। आप इसका अवलोकन करें, इसको समझें और अगर आप चाहें तो इसका अभ्यास शुरू करें, इससे आपको बहुत लाभ होगा। धन्यवाद।